ताजनगरी आगरा में अपरादि घटनाए रुकने का नाम नहीं ले रही हैं एक ऐसा ही मामला आगरा के सदर में देखने को मिला जहाएं एक मामा ने अपने भांजे में गोली मार दी इसके बाद मामा मौके से फरार हो गया सूचिना पाकर मौके पर पहुँची पुलिस ने खायल युवक को इलाज के लिए इस्पताले भरती करा दिया और जाज़ परताल सुनु कर दी आगरा के थाना कहरे मोड पर उस वक्त अफरा तफरी मज़ गई जब एक युवक की गरदन में गोली मार दी आपको बता दें कि द्वापर योक में कंस ने अपने सगे भाण्जय को मारा था आगरा में भी कुछ इस प्रकार के घटना को अज्याव एक मामा ने दिया अपने सगे भाण्जय को गले में गोली मार दी और फरार हो गया आपको बताते चलाएं कि गौरव अगने उत्री का कुछ पैसे की लिंदिन अपने ही मामा पर था जब गौरव ने मामा से अपने पैसे मागे तो दौनों के बीच बिवाद बढ़ गया और बिवाद इतना बढ़े गया कि गौरव के मामा ने गौरव की गर्दन में गोली मार दी गोली कांट से पूरे छेतर में संसनी फैल गई वहीं गोली लगने से यूवा की हालत गंबीर हो गई है सुचना फिलते ही एस्व सिटी सीओ सदर सहित ठाना बुलिस मोगे पर पहुंच गई और वहीं परज़नों ने गंबीर हालत में योग को नजदी के अस्पताल में बढ़ती कराया जहां इसका लाज चल रहा है पूजा का सामान अवारे लड़का लेने आ रहा था तो इसने के रही मोड़ पर अवारे लड़के को गोली मारी इसने के रहा है अब वहारे वहारे सब्सक्राइए इस के पास है तो यह कहता है इसके साल हिंए यह निकल लो खुछ पैसे एमारे देने के लिए प्रूपाइश सुरू से मतलब मावापको सुरू जारू से मारते फिटके दे लड़के तब 10 तक हमारे मावाप नारे बाहा के में रही एप के भीवानी पे आगे फिर वो क्या समझ ले समझते तो आज वो ऐसा करते बहिया के एरे मोड जो की थानद शेत्र ताज गंज और सदर की बॉर्डर पे नपड़ता है वहाँ पे एक गोली मारने की सुचना है कि गट्टी को नए सामने आएगी जिस गट्टी को गोली लगे उसका नाम गोरो बुर्फ नमूनू है मोगे पे इस्पेक्टर सदर सभी लोग पहुचे विप्टी को अबिट यहां पे किया गया है उसकी खालत अभी की लिए टॉक्टर स्टेबल ना बता रहा है और उनके पीसे प्लिस्टीम भी नगे हुई है यह नप्रकरन कुछ आपसी पैसे के लेंडियन को हुआ है ऐसे बॉर्फ मोनू जो है इसके खरवालों का कहना है